Hey everyone and welcome back to the channel. Guys, अगर आप शॉर्ट टर्म internship सर्च कर रहे हैं, अगर आपके पास में टाइम बहुत ज़्यादा नहीं है, आप चाहते हैं कि एक शॉर्ट टर्म internship आपको मिले, एक शॉर्ट टर्म internship का एक्सपीरियंस आपको मिले, साथ में आपको स्टाइपेंड भी चाहिए, तो इस वीडियो में आपके लिए बहुत अमेजिंग इन्फॉर्मेशन होने वाली है। तो गाइज, यहाँ पर internshala आपको प्रोवाइड कर रहा है thousand plus short term internship. So ये जो internships अवेलेबल होगी ये internshala के ऑफिशियल पेज पर अवेलेबल होगी। सो कंप्लीट डिटेल्स आपके साथ शेयर करूंगी। सो मेक श्योर चैनल को subscribe कर लेना, वीडियो को कंप्लीट देखना, सो that maximum information आपको यहाँ से मिल जाए। सो गाइज, ये जो शॉर्ट टर्म internship है ये आपकी टू टू फोर वीक्स के बीच में रहने वाली है। सो वो कैंडिडेट के टू टू फोर वीक्स की internship करना चाहते हैं उनके लिए यहाँ पर अपॉर्चुनिटी आने वाली है। गाइज, यहाँ पर जो internship है वो वो सारी फील्ड्स में अवेलेबल है। सो ऐसा बिल्कुल नहीं है कि किसी एक फील्ड में है, सेल्स में है या फिर एचआर में है या फिर फाइनेंस में है, ऐसा कुछ भी नहीं है, एक फील्ड में नहीं है, बहुत सारी फील्ड में internships है। तो आप जिस फील्ड से बिलोंग करते हैं उस फील्ड में आप internship कर सकते हैं। अब गाइज, यहाँ पे स्टाइपेंड भी बहुत अमेजिंग आपको मिल रहा है। So up to twenty five thousand rupees stipend जो है आप यहाँ पर अर्न कर सकते हैं। ऑब्वियसली अलग अलग internships होंगी तो अलग अलग internships का स्टाइपेंड भी अलग अलग होगा, लेकिन up to twenty five thousand rupees आप यहाँ पर अर्न कर सकते हैं। एक और अमेजिंग बात यह है गाइस कि ये जो internship है ये आपकी Online Internship होने वाली है। सो आप अपने घर पर अपने कंफर्ट जोन में रहकर ये internship कर सकते हैं। इसके लिए आपको कहीं भी जाने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। सो आप में से बहुत सारे ऐसे कैंडिडेट्स हैं जो कि ये चाहते हैं कि उनको घर बैठकर internship करने को मिले, सो उनके लिए यहाँ पर गोल्डन अपॉर्चुनिटी आ गई है। और एक और पॉइंट ये गाइस कि यहाँ पर आप पैन इंडिया से अप्लाई कर सकते हैं। सो इंडिया में कहीं भी आप रहते हैं, किसी भी लोकेशन में रहते हैं, यहाँ पे जो internships हैं उसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। ऑल्सो गाइज, यहाँ पर आप एक्स्ट्रा रिवॉर्ड्स भी ऑन कर सकते हैं। अब इसकी कुछ इंपॉर्टेंट डेट्स हैं जो आपको ध्यान में रखना है। सो, ये जो internships हैं इनका आपको अर्ली एक्सेस मिलने वाला है सेवनटीन से लेकर ट्वेंटी फर्स्ट अक्टूबर के बीच में। एंड शॉर्ट टर्म internship के लिए आप अप्लाई कर सकते हैं ट्वेंटी सेकेंड से लेकर ट्वेंटी फोर्थ अक्टूबर के बीच में। सो बेसिकली यहाँ पर अगर आप अर्ली कॉन्टेस्ट में पार्टिसिपेट करना चाहते हैं तो ट्वेंटी फर्स्ट तक आपको पार्टिसिपेट करना है। एंड जो internship के लिए आप अप्लाई करेंगे वो ट्वेंटी सेकेंड अक्टूबर से ट्वेंटी फोर्थ अक्टूबर के बीच में ही अप्लाई करेंगे। सो, आप गाइज यहाँ पर सबसे पहले आपको जो है रजिस्टर करना है अपने आप को। सो रजिस्टर पे क्लिक करने के बाद में आपको यहाँ पर अपनी ईमेल आईडी और पासवर्ड जो है वो मेंशन करना है एंड रजिस्टर नाउ पे क्लिक करना है। सो, जब आप यहाँ पे रजिस्टर हो जाएंगे तो आप यहाँ पे पार्टिसिपेट कर सकते हैं इस कॉन्टेस्ट में। सो, इस कॉन्टेस्ट में बेसिकली आप चाहें तो अपने दो फ्रेंड्स को इसके लिए रजिस्टर करने के लिए लिंक शेयर कर सकते हैं, अपने फ्रेंड्स को इसके लिए इन्वाइट कर सकते हैं। अगर आप करना चाहते हैं तो ठीक है, अदरवाइज़ आप इसको स्किप भी कर सकते हैं। और जैसे कि मैंने कहा कि ट्वेंटी सेकेंड अक्टूबर से यहाँ पर जो है आपका एप्लीकेशन प्रोसेस स्टार्ट होगा, तो जो आपकी internships आपको दिखाई देंगी। सो internships अप्लाई करने का जो ऑप्शन आपके पास में अवेलेबल होगा वो ट्वेंटी सेकेंड ऑफ अक्टूबर से अवेलेबल होगा। ये वीडियो मैंने अभी आपके साथ में इसीलिए शेयर की सो that आपको पहले से इन्फॉर्मेशन हो, पहले से आपको पता हो कि ऐसा कोई कैंपेन आने वाला है, ऐसा कोई कॉन्टेस्ट आने वाला है। एंड अगर आप अर्ली पार्टिसिपेशन में जाना चाहते हैं तो आप इसके लिए अभी अप्लाई कर पाए। सो गाइज ये जो शॉर्ट टर्म internships है इसके बेनिफिट मैंने ऑलरेडी आपको बता दिए हैं और एक अच्छी बात यह है कि इन internships में आपको सर्टिफिकेशन भी मिलता है। सो कंप्लीशन के बाद जो सर्टिफिकेशन आपको मिलेगा उसको आप अपने लिंक्डइन प्रोफाइल पर भी मेंशन कर सकते हैं, उसको आप अपने रेज्यूमे पर भी मेंशन कर सकते हैं। सो, मैंने आपको जैसे कि बहुत बार ये बताया है कि अगर आपने कहीं पर internship की होती है तो आपको प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस हो जाता है, बेशक से शॉर्ट टर्म एक्सपीरियंस होगा लेकिन प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस आपको होगा। इसके बेसिस पर जब आप फ्यूचर में किसी प्रोफाइल के लिए अप्लाई करेंगे, मान लीजिए आपने एचआर में internship करी या फिर आपने सेल्स में internship करी और फ्यूचर में आप सेल्स या एचआर की प्रोफाइल के लिए अप्लाई कर रहे हैं, तो आप जब ये internship शो करते हैं तो जो इंटरव्यूअर है या फिर जो इंटरव्यू पैनल है वो ये समझते हैं कि आपने ऑलरेडी काम किया तो आपको प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस है, प्रैक्टिकल नॉलेज है, तो आप चीज़ों को ज़्यादा अच्छे से ग्रैब कर पाएंगे और जल्दी से ग्रैब कर पाएंगे और इसके बेसिस पर आपका सिलेक्शन हो जाता है। सो लास्ट ईयर का भी मैंने एक बार एक वीडियो में आपके साथ डेटा शेयर किया था कि 2022 में 60% ऐसे कैंडिडेट्स का सिलेक्शन हुआ था फ्रेशर्स की प्रोफाइल के लिए जिन्होंने ऑलरेडी कहीं ना कहीं से internship करी थी। सो internship की जो अपॉर्चुनिटी है आपके करियर को एक अच्छा मूव दे सकती है। सो डेफिनेटली अगर आप फ्रेशर हैं तो internship आपको ज़रूर करनी चाहिए। और गाइज ऐसे ही amazing internship update, scholarship update, free courses का अपडेट और इंटरव्यू प्रिपरेशन आप कैसे करें उसको लेकर मैं आपके साथ में चैनल पर वीडियो शेयर करती हूँ। तो आप प्लीज़ चैनल को subscribe करना सो that ऐसी अमेजिंग इन्फॉर्मेशन आपके पास आए, आपके करियर के लिए जो चीज़ें इंपॉर्टेंट है वो आपको पता चल पाए। एंड ऑल्सो चैनल को शेयर कीजिए, वीडियो को शेयर कीजिए सो that हम मैक्सिमम जो व्यूअर्स हैं, मैक्सिमम जो जॉब सीकर्स हैं या मैक्सिमम जो करियर एस्पिरेंट्स है, जॉब एस्पिरेंट्स है, उनको हम हेल्प कर पाए। सो गाइज आई होप ये वीडियो आप लोगों को पसंद आई होगी। अगर आप शॉर्ट टर्म internship करना चाहते हैं, एक पेड internship करना चाहते हैं, तो आप अपना जो कैलेंडर है उसको ब्लॉक कर लीजिए। ट्वेंटी सेकेंड ऑफ अक्टूबर से आपको इन internships के लिए अप्लाई करना है। So guys I will see you soon with a new and informative video. Till then take care and keep supporting me.